Hello everyone, welcome to this channel zoology notes. आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगी फिजियोलॉजी ऑफ इवोल्यूशन। ये जो टॉपिक है एग्जाम में अधिकतर आपका शॉर्ट नोट में पूछेगा। क्या होता है physiology of evolution? Evolution simply means gradual change. Evolution जिसको हिंदी में विकास कहा जाता है, इसका सीधा मतलब होता है कि जो ग्रेजुअल चेंजेस होता है इन्वायरमेंट में, जैसे क्रमिक परिवर्तन होता है, उसी को इवोल्यूशन कहा जाता है। Evolution is a concept. Evolution जो होता है एक तरह का अवधारणा है। It explain the origin of present day life form from simple things. इसमें बोला गया है कि इसमें बताया गया है कि ये जो वर्तमान टाइम मतलब अभी का जो टाइम है, इसमें जो लाइफ जो है उसका उत्पत्ति कैसे हुआ है, मतलब सिंपल चीज़ से। It explain the origin of man from apes. ये बताता है कि कैसे एप्स से मैन में ओरिजिन हुआ है। It explain the origin of frog from fishes. इसमें इवोल्यूशन ये भी बताता है कि कैसे फिशेस से फ्रॉग में ओरिजिन हुआ है। उसके बाद it explain the origin of chordates from non chordates. उसके बाद ये भी बताया है कि कैसे ये गैर कॉर्डेट्स से कॉर्डेट्स का उत्पत्ति का मतलब उत्पत्ति हुआ है, इसको एक्सप्लेन किया गया है। Term evolution was first used by Herbert Spencer. It refers to the development of more complex form of life from simpler and earlier forms. बोला जा रहा है ये जो इवोल्यूशन है इसको, इसका प्रयोग जो है सबसे पहले हर्बर्ट स्पेंसर ने किया था और इसका मतलब विकास से है, इसका इवोल्यूशन है। इसमें बताया कि लाइफ का जो सरल चीज़ है, जो मतलब होता है ना सिंपल चीज़ है, और जो आग मतलब बहुत पहले का चीज़ है, उससे कैसे एक कॉम्प्लेक्स रूप में प्लांट और एनिमल्स का डेवलपमेंट हुआ है। According to Darwin, evolution is descent with modification. अगर डार्विन के अनुसार अगर देखने जाए तो विकास जो है संस मतलब विकास जो है एक तरीके से मॉडिफिकेशन से वो बना है या फिर डिसेंट आया है। J M Savage defined evolution as the development of an entity in the course of time through a gradual sequence of changes from a simple to a more complex state. बोला जा रहा है कि जे एम सेवेज जो है इन्होंने 1969 में कहा था कि विकास को, इवोल्यूशन को एक सरल से एक अधिक कॉम्प्लेक्स स्टेज में जो चेंजेस होता है, एक तरह से लगातार चेंजेस मतलब एक ग्रेजुअल सीक्वेंस के माध्यम से टाइम के दौरान एक यूनिट के रूप में एक डेवलपमेंट होता है। मतलब होता है ना कि ये लगातार चेंजेस ग्रेजुअल सीक्वेंस की तरह चेंज होता है, एक के बाद एक, उसके बाद एक सिंपल चीज़ से वो कॉम्प्लेक्स स्टेट में बदलता है। ये जो कहा, ये तो ये जो थ्योरी है, ये जो इवोल्यूशन का जो बारे में प्रतिक्रिया है, ये जे एम सेवेज ने कहा था। Evolution is the transforming of one kind of life into another kind. Evolution का मतलब होता है ट्रांसफॉर्मेशन, एक तरह का बदलाव जो होता है एक मतलब एक तरह से दूसरे तरह में लाइफ का।
Evolution means that life progressed from one celled organism to its highest state. The human being by means of a series of biological changes taking place over million of years. बोला जा रहा है इवोल्यूशन का मतलब जो है एक तरीके से एक जो लाइफ है एक सेल से एक सेल वाले ऑर्गेनिज्म से डेवलप हुआ है और जितने भी बायोलॉजिकल मतलब एक्टिविटीज़ हुए हैं वो क्या होता है ह्यूमन, जैसे ह्यूमन बीइंग हो गया, एक तरह से बायोलॉजिकल चेंजेस की वजह से ये आए हैं, मतलब एक सेल से फिर वो मल्टीपल सेल्स में आए हैं। और इस ये जो मतलब हुआ एक सेल से मल्टीपल सेल में, इसको मिलियन ऑफ ईयर्स लग गया चेंज होने में। Evolution of present day living beings from simple organisms formed on the earth is called organic evolution. Evolution जो अभी का टाइम में जो इवोल्यूशन हुआ है लिविंग बींग्स का, एक सिंपल ऑर्गेनिज्म से अर्थ में, उसको ऑर्गेनिक इवोल्यूशन कहा गया है। The main principle of organic evolution can be summarized as follow. जो ऑर्गेनिक इवोल्यूशन का मेन प्रिंसिपल है, all the present day plant and animals have came from single ancestor. ये जो प्लांट और एनिमल्स जो आए हैं, इनके जो पूर्वज जो है वो एक ही पूर्वज थे। It is the gradual sequence of changes from a simple to a more complex state. एक तरह का ग्रेजुअल सीक्वेंस था बदलाव का, जो एक साधारण से एक जटिल अवस्था में बदला। It is the descent with modification. ये मॉडिफिकेशन से डिसेंट हुआ है, जो ये डार्विन ने कहा था इस चीज़ को। The evolution theory said that a frog had originated from a fish, similarly a lizard originated from a frog. एक तरह से इवोल्यूशन थियोरी ये भी बताता है कि कैसे फ्रॉग जो है ओरिजिनेट हुआ है फिश से, और साथ ही साथ ये जो लिजार्ड है ये कैसे फ्रॉग से ओरिजिनेट हुआ है। फिगर को आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। The lizard gave rise to bird and animals और मैमल। उसके बाद लिजार्ड जो है, लिजार्ड से क्या हुआ तो बर्ड्स आए, एनिमल्स आए, बर्ड्स और मैमल्स आए। The evolutionary theory say that man originate from apes. इतना कि इवोल्यूशनरी थ्योरी जो है ये भी बताता है कि कैसे मैन जो है वो एप्स से आए हैं, वानरों से आए हैं। इस टॉपिक में और भी मतलब थ्योरी है तो वो थ्योरी सब नहीं लिखने से भी चलेगा जब आपको लॉन्ग में पूछेगा, लेकिन इस वीडियो में स्पेशली मैं आपको शॉर्ट नोट के लिए बता रही हूँ। इस फिगर को यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं।